वग्यानिकों ने बताया समय लगबख 65 मिलियन साल पहरे जब लास्ट प्रले आये थी तब धर्ती से डानासोर खत्म हो गए थे इसे फिफ्थ सामोहिक विनाश कहा गया अब वग्यानिक डरे हुए हैं कि जलती सिक्स प्रले भी आएगी जिसमें कई स्पिशी समय इंसानों का गायब हो जाती है इसे समयने की शुरुवात हम पहले विनाश से करते हैं लगबख 443 मिलियन साल पहले आया प्रले जिसे एंट एड़ोविजन कहा गया इस दोरान प्रतीब जितना पानी था सब बर्स में बदने लगा समुद और उससे बाहर ठंड से जीव वने लगे इस पक्का अंदाजा विज्यानिकों को भी नहीं है इसे एंड डेवोनियन कहा गया धरतीबज वाला मुख्यों की अचानक एक्टिव होने से ओक्सियन का इस्तर कम होने लगा और स्पिशीज खत्म होने लगी यह इतना ब्यानक था कि तब मौजूद 75% से ज्यादा प्रजाति करा शुरू हुआ अब बात करते हैं तीसी प्रेले की जिसे एंड पर्मियन कहते हैं लबक 251 मिलियन साल पहले हुए इस आमईक विनाश के जिम्मेदा साइबेरिया की ज्वालमों की थे वह फटने लगे समुद्र हवा में जहर और एसिट फैलने लगा यहां तक कि और जोन मिलियन साल पहले चोथी बार धर्ती पर तांडव मचा जिसे एंड ट्रैसिक दोर कहा गया इस बार भी जालमों की पटे लेकिन साइबेरिया में नहीं बगी धर्ती की बाकी जगहों पर इस विनाश में भी तब मुझूद लगभग 80 वजातियां खतम हो गई बचे तो डान धर्ती से गायब हो गए लगभग 65.5 मिलियन साल पहले आए इस पहले के थियोरी पर लंबे समय से बहस चल रही है कि आखिर इसकी वज़ए क्या थी इस दोरान एक एस्टिरोइड दर्जिजर टकराया और यह बात सब भी जानते हैं लेकिन क्या उसके टकराने भर से ऑक्सि बड़ी और ऑक्सिजन का अस्तार एकदब नीचे चला गया इस दोरान 76 पर जातियां मर गई अब बारी आती है शिक्स विनाश की जिसकी बात साइंटिस अब करने लगे है कि यह कैसे होगा क्यों और कब होगा नबे के शुरवात में मश्यूर जीवाश में वग्यानी इच कर रही है इसकी शुरुवात भी हो चुकी है दरसल प्रले के बिना भी धरती से लगाता कई स्पीशिस खत्म होती रहती है इसे बैक्ग्राउंड रेट कहते हैं इंसान के वज़े से धरती पर स्पीशिस के कायव होने के रफ्तार लबक सो गुना तेज हो चुकी है यानि हम मशलियां सब खत्म हो जाएंगी और इसकी वज़या बनेगा क्लाइमिट चेंज जिस तेजी से धरती गरम हो रही है और मास आगरों की बर्फ पिगल रही है वैग्यानिक इसकी तुलना जलमुक्यों के अचानक फटने से कर रहे हैं जिससे पानी इतना गरम हो जाएगा कि उसमें ऑक्सियन का सरगटने लगेगा नतीजा समुद्र जीवजन्तु मने लगेंगे शुरुवात पानी से ही होगी फिर इसका असर हवा में पहुंचेगा और दीरे दीरे बहुत सारी स्पिशीज या प्लजातियां एक साथ खत्म हो जाएंगी बरते तापान से लगातार कई देशों में जंगल आग पकड़ रहे हैं बीते साल गर्मियों में ठंडे उरोपिय देश में भी गर्मी से तरही तरही का रूटे थे यहां तक कि दफ्तर बंद करने पड़े और मिट्टी तक उपजाओ या फर्टाइल नहीं रही दुनिया के बहुते रे देश बे मोसम की कभी तुफान कभी सूखा तो कभी भुकंप देख रहे हैं इस पर सबसे खराब बात कि अब भी संबलने के बज़ाए जंगल काटे जा रहे हैं United Nations Food and Agriculture Organization के हिसाब से साल 2015 के बात से हर साल लबबग 24 मिलियन एकर जंगल काटे जा रहे हैं अब तक ये पता नहीं चल सकाया कि अगली प्रलिकाब आएगी लेकिन कई विज्यानिक अलग-अलग दावे कर रहे हैं Science Advances में Massachusetts प्रौद्योगे का संस्थान के Planetary Sciences विभाग ने अपने शोद में कहा है कि साल 21 के करीब ऐसा होगा साथ में ये माना गया कि जिस आप से दर्तिक गर्म हो रही है विनाश्य से पहले भी आ सकता है अगली वीडियो में फिर मिलते हैं कुछ और इंट्रेस्टिंग फैट के साथ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जूरू करें थैंक यू